desh tv की surkhiyan में देखते हैं आज की देश विदेश की चर्चित खबरें। 31 दिसंबर की सुर्खियों में पहले स्थान में है, कांग्रेस ने उठाए सीडीएस की नियुक्ति पर सवाल। जनरल बिपिन रावत को देश का पहला चीफ डिफेंस ऑफ स्टाफ यानी सीडीएस बनाए जाने की घोषणा के कुछ देर बाद ही कांग्रेस ने सवाल उठा दिया है और इसे गलत कदम करार दिया है। पंजाब से सांसद और कांग्रेस के प्रवक्ता मनीष तिवारी ने सरकार पर निशाना साधा है। उन्होंने ट्वीट पर लिखा, मैं बेहद खेद और जिम्मेदारी के साथ कहना चाहता हूं कि सरकार ने सीडीएस के संबंध में बहुत ही गलत कदम उठाया है। दुर्भाग्य से सिर्फ वक्त ही अकेले इस कदम के दुष्प्रभावों के बारे में अनुमान कर सकता है। इसके साथ ही कांग्रेस ने सीडीएस के तौर पर जनरल बिपिन रावत की नियुक्ति को लेकर सवाल खड़े करते हुए कहा है कि रावत के वैचारिक झुकाव का असर गैर राजनीतिक संस्था सेना पर नहीं पड़ना चाहिए। आज के सुर्खियों में दूसरे स्थान पर है महाराष्ट्र में कैबिनेट विस्तार से एनसीपी नेता नाराज। महाराष्ट्र में कैबिनेट विस्तार के दौरान मंत्री पद को लेकर एनसीपी में नाराजगी जाहिर है। एनसीपी नेता प्रकाश सोलंकी मंत्री न बनाए जाने से नाराज हैं और वो विधायकी से अपना इस्तीफा देने का मन भी बना चुके हैं। हालांकि एनसीपी उन्हें मनाने में लगी हुई है। इस मामले में महाराष्ट्र के नवनियुक्त उप मुख्यमंत्री अजीत पवार ने कहा है कि मेरा प्रकाश सोलंकी से सीधा संपर्क नहीं हुआ है। कैबिनेट विस्तार के बाद ही कुछ लोग नाराज हैं, ऐसे अलग-अलग खबरें आ रही हैं। एनसीपी के वरिष्ठ नेता अपने अपने स्तर पर उन लोगों से बातचीत कर रहे हैं और उनको मनाने की कोशिश भी जारी है। आज की सुर्खियों में तीसरे स्थान पर है महाराष्ट्र सरकार में कांग्रेस के मंत्रियों ने सोनिया और राहुल से की मुलाकात। महाराष्ट्र में सोमवार को मंत्रिमंडल विस्तार के बाद कांग्रेस के मंत्रियों ने आज पार्टी की अंतरिम अध्यक्ष सोनिया गांधी और पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी से दिल्ली में मुलाकात की। मंत्रियों के साथ पार्टी के वरिष्ठ नेता मल्लिकार्जुन खड़गे, केसी वेणुगोपाल और पार्टी सचिव आशीष दुआ भी थे। बाला साहेब थोरात और अशोक चौहान सहित सोमवार को शपथ ग्रहण करने वाले वरिष्ठ मंत्रियों ने भी पार्टी के शीर्ष नेतृत्व से मुलाकात की। इधर प्रदेश कांग्रेस के भीतर असंतोष की बात सामने आई है और कुछ वरिष्ठ नेताओं का कहना है कि मंत्रिमंडल विस्तार में उनकी अनदेखी की गई है। आज की सुर्खियों में चौथे स्थान पर है शिवसेना का भाजपा को संदेश। उद्धव ठाकरे के मंत्रिमंडल विस्तार समारोह में भाजपा के शामिल न होने के बाद शिवसेना ने मंगलवार को अपनी पूर्व सहयोगी की आलोचना की और कहा कि भाजपा को सिर्फ विरोध करने के मंसूबे से महाराष्ट्र विकास आघाड़ी गठबंधन सरकार को लगातार निशाना नहीं बनाना चाहिए। शिवसेना ने कहा कि अब राज्य में पूर्ण सरकार है, अब विपक्ष को दरियादिली दिखानी चाहिए और ठाकरे नीत सरकार को आराम से काम करने देना चाहिए। आज के सुर्खियों में पांचवें स्थान पर है सीएए के समर्थन में राम माधव ने विपक्ष पर कसा तंज। भाजपा के राष्ट्रीय महासचिव राम माधव ने कहा कि देश भर में संशोधित नागरिकता अधिनियम के खिलाफ हिंसक विरोध प्रदर्शन में बेकसूर और गुनहगार दोनों लोग मारे गए हैं। माधव ने सीएए के एक कार्यक्रम में कहा कि विपक्ष के विरोध के कारण देश के कई हिस्सों में हिंसा और अशांति हुई है।
साथ ही बेकसूर और गुनहगार लोगों की जान गई। राम माधव ने कहा कि यह अधिनियम किसी को बाहर करने के लिए नहीं है, बल्कि यह उन लोगों को नागरिकता देने के लिए है जिन्होंने पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश में धार्मिक उत्पीड़न का सामना किया है। आज के सुर्खियों में छठवें स्थान पर है जनरल मनोज मुकुंद नरवणे ने स्थल सेनाध्यक्ष का पदभार संभाला। जनरल बिपिन रावत के उत्तराधिकारी के रूप में जनरल मनोज मुकुंद नरवणे ने मंगलवार को 28वें सेना प्रमुख का पदभार संभाला। Lieutenant general Manoj Mukund general Bipin Rawat से सेना प्रमुख का कार्यभार ग्रहण कर लिया है। अभी तक नरवणे फिलहाल उप सेना प्रमुख की जिम्मेदारी निभा रहे थे। सितंबर में उप सेना प्रमुख के तौर पर कार्यभार संभालने से पहले नरवणे सेना की पूर्वी कमान का नेतृत्व कर रहे थे, जो चीन से लगने वाली करीब 4000 किलोमीटर लंबी भारतीय सीमा पर नजर रखती है। आज के सुर्खियों में सातवें स्थान पर है कश्मीर में नए साल के पहले दिन एसएमएस सेवा होगी बहाल। कश्मीर में नए साल के पहले दिन यानी बुधवार से एसएमएस सेवा बहाल कर दी जाएगी। करीब पाँच महीने पहले विशेष राज्य का दर्जा मिलने के बाद से वहां एसएमएस सर्विस बंद थी। जम्मू कश्मीर के प्रधान सचिव रोहित कंसल ने बताया, 31 दिसंबर की मध्यरात्रि से कश्मीर में एसएमएस सेवा शुरू हो जाएगी। इसके साथ साथ उन्होंने बताया कि सरकार ने जम्मू कश्मीर के अस्पतालों में ब्रॉडबैंड सेवा को शुरू करने की भी घोषणा की है। आज के सुर्खियों में आठवें स्थान पर है छत्तीसगढ़ के उद्योग मंत्री को फोन पर धमकी देने वाला गिरफ्तार। छत्तीसगढ़ के उद्योग मंत्री कवासी लखमा को फोन पर धमकी देने वाले एक शख्स को राजधानी की पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। एसएसपी आरिफ शेख के निर्देश पर बनी टीम ने 48 घंटे के भीतर ही आरोपी को पकड़ लिया। युवक का नाम अंकुश शर्मा है, जो इस तरह की ब्लैकमेलिंग और ठगी के मामले में वांटेड रहा है। राजधानी पुलिस ने आरोपी अंकुश को शिमला से गिरफ्तार किया है। आरोपी ने मंत्री कवासी लखमा का नंबर ऑनलाइन वेबसाइट से लिए थे। इसके बाद कॉल कर धमकाना शुरू कर दिया था। आज के सुर्खियों में नौवें स्थान पर है अवार्ड शो में रणवीर सिंह से बोली रेखा। मुंबई में आयोजित हुए स्टार स्क्रीन अवार्ड्स 2019 के दौरान बॉलीवुड की सदाबहार एक्ट्रेस रेखा ने रणवीर सिंह को लेकर ऐसी बात कह दी जिसे सुनकर किसी भी सितारे का हौसला बुलंद होना तय है। मुंबई में आयोजित हुए समारोह में बॉलीवुड के कई बड़े सितारों ने शिरकत की थी। सदाबहार रेखा भी प्रतिष्ठित पुरस्कार समारोह में गेस्ट ऑफ ऑनर थी, जहां उन्होंने एक दिलचस्प बात बताई। बॉलीवुड एक्ट्रेस रेखा पुरस्कार प्रस्तुत करने के बाद मंच पर आई और रणवीर सिंह की तारीफ करते हुए कहा, उन्होंने उनसे बहुत कुछ सीखा है। रेखा जी ने यहाँ तक कहा कि वह उनके काम को देखने के लिए जीवित हैं और रणवीर वास्तव में उन्हें प्रेरित करते हैं। आज की सुर्खियों में दसवें स्थान पर है टी ट्वेंटी विश्व कप खेलने के लिए धोनी को आईपीएल में करना होगा शानदार प्रदर्शन।
भारत के पूर्व कोच और कप्तान अनिल कुंबले को लगता है कि महेंद्र सिंह धोनी का टीम में आना और अगले साल ऑस्ट्रेलिया में खेले जाने वाले टी ट्वेंटी विश्व कप टीम में जगह बनाना इंडियन प्रीमियर लीग 2020 में किए गए उनके प्रदर्शन पर निर्भर करेगा। टेस्ट में धोनी के कप्तान रह चुके कुंबले ने कहा कि टीम प्रबंधन को विकेट लेने वाले विशेषज्ञ गेंदबाजों के साथ जाना चाहिए, न कि हरफन मौला खिलाड़ियों के साथ।
ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। न्यूली अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन को दबाएँ। Desh TV, we report, you decide.